हेलो अब्रिवन वेलकम टो मैं चैनल फ्रेंड्स आज चलिए बनाते हैं बहुत ही अनोखी चटने जिसको आप 6 मेने तक स्टोर करके फ्रीज में रख सकते हैं और किसी भी स्नैक्स के साथ रोटी के साथ पराठे के साथ अब इसको कभी भी इंजॉय कर सकते हैं तो चलिए दे सबी चीजों को अच्छे से दो के थोड़ा सा इसको सुखा लिया है आप पंखे के सामने भी रख देंगे तो भी यह आदे घंटे में सूख जाएंगे या फिर अगर आपके घर में दूप आती है तो थोड़ा सा उसको धूप में रख दे वह सूख जाएगा बस शियोर य अपिश्यू पानी से नहीं बनाएंगे हम इसको बनेगर से बनाएंगे विनेगर के फिर इसमें मैंने डेस्के के कोर्डिंग नमक डाल दिया है आप इसको पेस्ट बना लेंगे यह देखिए मेरा चटनी का पेस्ट तेयार हो चुका है अब इसको चले एक अपार निजिव यह चटनी आप फ्रेंट्स खाने में भी बहुत अमेजिंग टेस्ट होता है आप इसको एक जार भर के बना के रख दीजे क्यूंकि गर्मी में धनिया बड़ी मिश्किल से मिलता है अब मैंने पैन गरम कर लिया है उसमें मैं दो चमाश तेल डाल रही हूँ अब उसमें मैं अट कर रही हूँ आधा चमाश जीरा तेल और जीरे को हम अच्छे से पका लेंगे एक बर जब यह तेल और जीरा पक जाए तो फिर हम इसको चटनी में अट कर देंगे तेल और विनेगर क्या करेगा कि हमारी चटनी को प्रिजर्ब करेगा खराए मैं इस जीरे की तड़की को चटनी में डालकर अच्छे से मिक्स कर दूँगी और जब यह थंडी हो जाए ना तो उसके बाद से फिर मैं इसको पैक करके फ्रिज में रख दूँगी आप किसी भ अथे माँ आप को एंछे कर बाद सकते से तंक्सי पर वगठी कर सकते य्द्य वढड को चिक्ति को कि की